तो गाइज़ आज काफ़ी दिनों के बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। रीज़न है मार्केट का फॉल। तो मैंने सोचा थोड़ा शेयर कर लूँ आप लोगों के साथ कि मैं क्या कर रहा हूँ, कौन से शेयर खरीद रहा हूँ, कौन से शेयर प्लान कर रहा हूँ। वैसे तो मैं टेलीग्राम में शेयर करता रहता हूँ, लेकिन इस वीडियो में हम लोग थोड़ा ज़्यादा इसे डिटेल में बात करेंगे। तो सबसे पहले मार्केट में चल क्या रहा है आप लोगों को मालूम है, लेकिन फिर भी एक बार देख लेते हैं। nifty फिफ्टी का ये डेली कैंडल का चार्ट है, ओके। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस हफ्ते इसमें क्या तबाही हुई है, राइट। तो इस हफ्ते के कैंडल्स कौन से हैं? ये जो तीन कैंडल्स हैं ये इस हफ्ते के कैंडल्स हैं। बीच में एक दिन छुट्टी थी, तो कंटिन्यूअसली इसमें फॉल देखने को मिल रहा है। अब कुछ लोग पूछ रहे हैं कि ये कहाँ तक गिर सकता है, तो ये तो कोई बता नहीं सकता, राइट। लेकिन मैं एक अंदाज़ा करके चल रहा हूँ कि आ, शायद nifty जो है वो अठारह सात सौ के आसपास में सपोर्ट ले सकता है। ऐसा नहीं है कि ये इससे ज़्यादा नीचे नहीं गिर सकता, गिर सकता है, लेकिन अठारह सात सौ के आसपास में इसमें थोड़ा सा बाउंस बैक दिखना चाहिए। इसके ऊपर में ही मेरे ख्याल से अठारह सात सौ तीस के आसपास कहीं पे मुझे बाउंस बैक दिखेगा तो वो मेरे लिए नॉर्मल होगा। अब ये मार्केट गिर क्यों रहा है सबको पता ही है कि जो वॉर चल रही है वो एक रीज़न है, दूसरा रीज़न है डॉलर का स्ट्रांग होना रुपीज़ के कंपैरिजन में, तो मार्केट से यहाँ से जो एफ I eyes है, फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं, वो पैसे निकाल रहे हैं। तो ऑब्वियसली जब एफ I I पैसे निकालते हैं तो बड़े अमाउंट में निकालते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें क्या है, टेम्प्रेरी इश्यूज़ है, टेम्प्रेरी प्रॉब्लम्स है। तो इस तरह के टाइम में अगर हम लोग इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे तो हो सकता है हम लोग थोड़ा रिग्रेट करें बाद में। अब देखिए, अगर मैं इस चार्ट को चेंज करके मंथली कैंडल का चार्ट कर देता हूँ तो यहाँ पे मालूम चलता है कि nifty जो है अपने अपर बॉलिंजर को टच करके लास्ट तीन महीने में थोड़ा सा प्रेशर शो कर रहा है। तो अभी भी ये बहुत ज़्यादा नहीं गिरा है। नॉर्मली गिरना किसको बोलते हैं, अगर ये गिरते गिरते सत्रह हज़ार पाँच सौ तक आ जाता या सत्रह हज़ार चार सौ तक आ जाता तो हम लोग बोलते हैं कि हाँ इसमें अच्छी गिरावट हुई है, जैसे ये गिरावट है, राइट। तो इस तरह की अभी कोई गिरावट नहीं हुई है, ये बस अभी शुरुआत है। तो मार्केट में फॉल आ गया है या बेयर बोलते हैं ना बेयर रन चालू हो गया है, ऐसा कुछ भी अभी बोलना थोड़ा सा मुश्किल है। हाँ, बहुत सारे लेवल्स इसने तोड़ दिए हैं नीचे के, तो बेयरिश ज़्यादा दिख रहा है मार्केट, लेकिन अभी भी बहुत बुरा टाइम देखने को नहीं मिला है। अब बात करें आज के मार्केट की, तो nifty फिफ्टी जो है 1.39% पे नेगेटिव पे बंद हुआ है। और अगर आप मार्केट शुरू से देख रहे होंगे आज का, तो जब ये 1.17% के आसपास में नेगेटिव चल रहा था तो मेरा पर्सनली जो मेरा जो पोर्टफोलियो है वो 1.5% से भी ज़्यादा नेगेटिव में था। ओके, ये एक बार 1.8% भी गया था, लेकिन लास्ट में मार्केट बंद होते होते मार्केट में थोड़ी रिकवरी हुई है, खास करके स्मॉल कैप और मिड कैप में। मैंने चेक नहीं किया है तो किस में रिकवरी हुई है मुझे खास पता नहीं है, लेकिन ये जो डिस्टेंस था, जैसे ये आप देख सकते हो ना कि ये 1.17 है और ये 1.8 है, तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस था। मेरा पोर्टफोलियो जो था वो बहुत ज़्यादा बीट हो गया था nifty से, लेकिन मार्केट बंद होते होते ये 1.39% पे मार्केट बंद हुआ और मेरा पोर्टफोलियो 1.36% पे नेगेटिव में बंद हुआ है। तो जैसा मार्केट चल रहा था वैसा ही मेरे पोर्टफोलियो ने परफॉर्म किया है, तो इसीलिए मेरे लिए ये थोड़ा सा टेंशन फ्री हो जाता है, क्योंकि मार्केट कितना भी गिरे, यहाँ तक गिरे, यहाँ तक गिरे, कहीं तक भी गिरे, लॉन्ग रन में इसको ऊपर ही जाना है, राइट। यही तो होता है ना हिस्ट्री में, आप कहीं भी देखिए तो मार्केट लॉन्ग रन में कहाँ जाता है, ऊपर जाता है, राइट। तो जो लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स हैं उनको अच्छे स्टॉक्स को होल्ड करने में कोई डर नहीं होना चाहिए, अगर आपने उसे बॉटम में लिया है तो। अब देखिए हम लोग इंडाइसेस जब चेक करते हैं तो यहाँ पे nifty फिफ्टी तो हमको पता है, हमने देख लिया अभी कि 1.39% के आसपास में ये बंद हुआ। और बाकी अगर बैंक की बात करें तो 1.3 सेम ही है। मिड कैप 100 की बात करें तो 1.2% जो रिकवरी हुई है मेरे पोर्टफोलियो में, और हो सकता है आपके पोर्टफोलियो में भी, वो हुई है स्मॉल कैप में। यहाँ पे देख सकते हैं कितने में बंद हुआ है, 0.3% पे, तो काफ़ी अच्छी रिकवरी है। और ये रिकवरी हुई है वो कैसे पता चलेगा, आप इसको ओपन कीजिए तो आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए ये वनडे का चार्ट है, मार्केट खुलते ही क्या हुआ था, बहुत बुरी गिरावट हुई थी और उसके बाद कंटिन्यूसली इसमें रिकवरी चालू हुई। तो मार्केट ने आ, मतलब ऑप्शंस देखा, ऑप्शन नहीं, सॉरी ऑप्शंस नहीं बोलना चाहिए, आ, मौका देखा बोल सकते हैं, है ना। मार्केट मौका ढूंढ रहा था और वही मौका आ, मार्केट ने क्या किया है, ग्रैब किया है। तो इसको बंद कर देते हैं, ओके। तो मार्केट ने क्या किया है, मौका ग्रैब किया है और यहाँ पे बाइंग हमको होती हुई दिखी है। अब ये डी I A ने की है, रिटेलर ने की है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मार्केट में अगर चार्ट ऊपर जाता हुआ दिख रहा है मतलब बहुत बड़ी बाइंग हुई है, ओके। तो इसीलिए ऐसा लगता है कि शायद कल आपको मार्केट थोड़ा ग्रीन में देखने को मिले या फिर कम गिरता हुआ दिखे, क्योंकि तीन दिन से कंटिन्यूसली बहुत बुरा फॉल आ रहा है, तो थोड़ा बहुत रिकवरी देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि मार्केट ने रिकवर कर लिया, इसका सिर्फ ये मतलब है कि मार्केट थोड़ा सा अपने आप को बैलेंस करने की कोशिश करेगा और अगर इसे फिर से फॉल करना है तो आगे एक दो दिन थोड़ा सा संभल के, मतलब थोड़ा ग्रीन में दिखा सकता है, थोड़ा कम गिर सकता है, और उसके बाद फिर से अगर गिरावट होनी है तो उसके बाद होगी, ओके। कंसिस्टेंसी में पाँचों दिन गिरावट होगी ऐसा बहुत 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 ही कम होता है, ठीक है। तो एक तो ये हो गया स्मॉल कैप हंड्रेड, और दूसरा जो मुझे कम गिरावट देखने को मिली है वो मिली है एफ एम सी जी में, लेकिन इसमें कोई ख़ास बहुत ज़्यादा रिकवरी मुझे देखने को नहीं मिली। आप जैसे अगर इसको ओपन करेंगे तो आपको दिख जाएगा कि थोड़ी बहुत इसमें रिकवरी होती हुई हमको दिखी और उसके बाद एंड होते होते ये फ्लैट में बंद हुआ, ओके। तो एफ एम सी जी में उतना कुछ खास नहीं हुआ, लेकिन स्मॉल कैप ने आज मार्केट को थोड़ा बहुत बेटर किया। तो गाइज इस वीडियो में मैं सिर्फ यही डिस्कस करना चाह रहा था कि मार्केट में क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है। अगली वीडियो में मैं ये आपसे शेयर करूंगा कि मैंने कौन से शेयर्स खरीदे हैं रिसेंटली, कौन से शेयर्स मेरे जी टी टी ऑर्डर में लगे हुए हैं खरीदने के लिए और उनके रीजंस क्या है। इनमें से किसी भी शेयर्स को आप मेरी रिकमेंडेशन मत समझना, मैं सिर्फ आपसे ये शेयर कर रहा हूँ कि मैं मार्केट में क्या कर रहा हूँ और मेरी थॉट प्रोसेस क्या है। आप कोई भी शेयर बाइंग या सेलिंग करने से पहले अपनी फंडामेंटल एनालिसिस, अपनी टेक्निकल एनालिसिस कर लेना, ओके। और कुछ लोग पूछ रहे थे ख़ास करके नए लोग जो मार्केट में आए हैं वो पूछ रहे थे कि कौन से स्टॉक्स ख़रीदने चाहिए, कितना ख़रीदना चाहिए। बस ये डिसीजन आपका होना चाहिए। हाँ, एक चीज़ मैं ज़रूर बता सकता हूँ कि मार्केट में कितना फॉल होगा ये कोई नहीं बता सकता। देखिए अभी स्पेसिफिकली अगर यहाँ पे देखा जाए तो गिरने की उम्मीद कहाँ तक है। देखिए सबसे पहले तो ये जो आपको ब्लैक कलर का मूविंग एवरेज दिख रहा है यहाँ तक भी गिर सकता है, फिर अगर इसको इसने बीट कर दिया तो यहाँ तक भी गिर सकता है। तो गिरने का स्कोप कोई लिमिटेड नहीं होता है। मार्केट जब गिरने लगेगा ना तो ये जो लाइन्स है ये नीचे आने लगेंगी, फिर इसके गिरने के स्कोप्स भी बढ़ जाएंगे। ओके, तो अभी कोई नहीं बता सकता, एक्चुअली कभी भी कोई भी नहीं बता सकता कि मार्केट कितना गिरेगा। हाँ, हम बस ये कर सकते हैं कि ये आ, मतलब मार्केट जो है वो लॉन्ग रन में ऊपर जाता है, ये मानते हुए हम लोग बॉटम में या बोल सकते हैं इस मूविंग एवरेज के आसपास में बाइंग हम लोग कर सकते हैं, जो भी स्टॉक्स हमको नीचे मिले। ओके, एसआईपी जो होता है, अगर आपको एसआईपी नहीं पता तो अच्छे से गूगल में जाके चेक करो। सिस्टमेटिक Investment Plan जैसे बोलते हैं, बहुत सारे इंश्योरेंस में भी होता है, म्यूचुअल फंड में भी होता है, हर जगह होता है, और यहाँ पे भी share market में भी हम लोग इसे करते हैं। ओके, तो इसका क्या मतलब होता है? इसमें ये मतलब होता है कि किसी एक शेयर में जितनी बार भी गिरावट हमको दिखे उतने बार हम लोग थोड़े-थोड़े शेयर्स बाय करते रहते हैं, राइट। तो अभी मेरे हिसाब से ये छोटी-मोटी एसआईपी करने के टाइम है, तो वही मैं कर रहा हूँ। बहुत बड़ी-बड़ी बाइंग्स नहीं कर रहा, अ, बस छोटी-मोटी एस आई पीज़ कर रहा हूँ जिन शेयर्स में मुझे मौका नहीं मिला था मार्च के टाइम में, फरवरी मार्च में आपको पता है कि मार्केट यहाँ पे बहुत अच्छा खासा गिरा था, लेकिन किसी रीज़न से मैंने पर्सनली उसे मिस कर दिया था। बहुत सारे स्टॉक्स को मिस किया था, बहुत सारे ख़रीदे भी थे जो प्रॉफिट में अभी भी हैं, लेकिन बहुत सारे मेजर जो स्टॉक्स थे वो मेरे से मिस हो गए थे। ठीक है, तो मैं अभी एस आई पी करता रहूँगा, जो भी स्टॉक्स मुझे अच्छे फंडामेंटल स्टॉक्स मिलते रहते हैं मेरे लेवल पे, मैं वहाँ पे इसमें बाइंग करूँगा। ठीक है, लेकिन अगर आप एक बिगनर हो और आपके पास रेगुलर मनी नहीं है, ठीक है, आप पैसे कहीं से जुगाड़ करते हो या कहीं से भी आपके पास बहुत मेहनत से पैसे आए हुए हैं और वो एक ही बार आप लगा सकते हो, दो ही बार लगा सकते हो, तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको यहाँ पे लगाना है या थोड़ा सा और वेट करके मार्केट में कुछ अच्छी रिकवरी या अच्छी न्यूज़ आने के बाद लगाना है। ठीक है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करो और मार्केट थोड़ा सा और गिर जाए, फिर आप पैनिक कर जाओ, क्योंकि आप नए इन्वेस्टर हो तो आप गिरते हुए मार्केट को देख नहीं पाओगे। जितना जल्दी आप ये सीख जाओगे, मतलब गिरते हुए मार्केट में होल्ड करना, वो आपके लिए उतना ज़्यादा बेनिफिशियल है। लेकिन ये थोड़ा मुश्किल भी है, ये मुझे पता है, क्योंकि अभी देखिए मेरा जो एक दूसरा पोर्टफोलियो है उसमें मेरे अराउंड छः लाख के आसपास प्रॉफिट था। ओके, और ये छः लाख का प्रॉफिट आज के टाइम पे सिर्फ तीन दिन में जो मार्केट गिरा है उसमें ये एक लाख का हो गया है। ठीक है, तो छः लाख से ए लाख, एक लाख में मेरा एक जो छोटा पोर्टफोलियो है उसमें ऐसा हुआ है। तो आप अज्यूम करो कि अगर मतलब ऐसा बड़े इन्वेस्टर्स अगर ऐसा करते हैं, जो मतलब आप में से कई सारे लोग जो टेलीग्राम में मुझे मैसेज करते हैं, मुझे पता है आप दो लाख तीन लाख पाँच लाख के एक एक शेयर ले लेते हो, है ना, एक एक शेयर में पैसे लगा देते हो। तो जब इस तरह का फॉल मार्केट में आता है तो ये छः लाख जो है ना, ये आपको माइनस में भी जाते हुए दिखेंगे। जो ये छः लाख का प्रॉफिट है ये आपको माइनस में भी जाता हुआ दिखेगा। मैं एक एग्जांपल बता रहा हूँ, ओके। तो पैनिक नहीं करना है। अगर आपने किसी स्टॉक को अच्छे लेवल पे बाई किया है और वो स्टॉक फंडामेंटली अच्छा है, आपको पता है कि ये कंपनी बंद नहीं होगी, तो उसको गिरने दो, कोई बात नहीं, गिरता है उसमें एसआईपी करो। मेरा तो यही फंडा है, मैं यही करता हूँ और मैं यही करने वाला हूँ, ठीक है। मैं वही पैसे इन्वेस्टमेंट करता हूँ मार्केट में जो मुझे अगले एक दो तीन चार साल तक मुझे नहीं चाहिए। मैं अपनी सेफ्टी के लिए बहुत अच्छा खासा अमाउंट जो है मैं अलग से रखता हूँ, okay, in the form of किसी भी फॉर्म में आप बोल सकते हो, गोल्ड में बोल लो या जिस भी फॉर्म में बोलो, कैश में बोलो, जिसमें भी बोलो, ठीक है। मेरे पास अच्छा खासा घर चलाने के लिए पैसा रहता है और उसके अलावा जो मुझे पैसे नहीं चाहिए, जो मैंने सिर्फ इन्वेस्टमेंट के लिए रखे हुए हैं, वही पैसे मैं सपोर्ट के लेवल्स पे इन्वेस्ट करते रहता हूँ, ठीक है। तो आप ये पूछोगे कि आप कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करो, कौन से स्टॉक में करो, तो ये गलत क्वेश्चन है। आप पहले ये डिसाइड करो कि आप किस तरह के इन्वेस्टर हो, ठीक है। और इन्वेस्टमेंट कैसे करते हैं अगर आप पूछोगे तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, क्योंकि मार्केट में एक तरह से इन्वेस्टमेंट नहीं होती है। लेकिन बहुत सिंपल तरीका जो एक फॉलो होता है मार्केट में वो होता है मूविंग एवरेज का, ठीक है। तो इस मूविंग एवरेज के साथ में अगर आप ये बॉलिंजर वाला फंडा यूज़ करने लग जाओगे तो थोड़ा सा बेटर डिसीजन मेरे हिसाब से ले पाओगे। जो मैं करता हूँ मैं वही बता रहा हूँ। मूविंग एवरेज में जैसे आप तीन चार मूविंग एवरेज लगा सकते हो, एक फिफ्टी डेज़ का लगा सकते हो, ठीक है, एक हंड्रेड डेज़ का लगा सकते हो और टू हंड्रेड डेज़ का लगा सकते हो। और ऐसे शेयर्स में अगर आप नए इन्वेस्टर हो, मैं आपके लिए बोल रहा हूँ, ठीक है, मैंने ये बोला था कि मैं शायद मंडे को या कभी मैंने बोला था कि मैं इसके ऊपर वीडियो बना दूंगा, इसलिए मैं उसको कवर कर रहा हूँ। तो अगर आप नए इन्वेस्टर हो तो मैं आपको ये स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ। ये आप तीन मूविंग एवरेज लगा सकते हो, इसके अलावा टेन या ट्वेंटी डेज़ का मूविंग एवरेज आप लगा सकते हो, जो कि यहाँ पे मैंने लगाया हुआ है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, फिफ्टी डेज़ का मूविंग एवरेज एक बहुत लोग यूज़ करते हैं ज़्यादातर। तो फिफ्टी डेज़ का मूविंग एवरेज मान लो अगर इस तरह से दिख रहा है आपको, ठीक है, एक एग्जांपल के लिए अगर ऐसा फिफ्टी डेज़ का मूविंग एवरेज दिख रहा है, कैंडल जो बन रहे हैं वो इस तरह से बन रहे हैं, फिर वापस आ रहे हैं, और अगर यहाँ सपोर्ट ले रहे हैं, यहाँ पे आपको ग्रीन बनता हुआ दिख रहा है तो यहाँ पे बाइंग करो, फिर ये ऊपर जाता है। अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हो तो आप यहाँ सेलिंग कर सकते हो, जब भी आपको ये गिरता हुआ दिखे तो यहाँ सेलिंग कर दो, ठीक है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो ऐसे ही स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना जो पहले नीचे था, उसके बाद कहीं पे भी लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया होगा तो वो प्रॉफिट में हो, मतलब कि वो स्टॉक लॉन्ग रन में इस तरह से दिखना चाहिए। इस तरह से मतलब थोड़ा ऊपर गया, थोड़ा नीचे गिरा, फिर ऊपर गया, फिर नीचे गिरा, फिर ऊपर गया, फिर नीचे गिरा, इस टाइप से, ओके। ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा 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 ऐसा, ये ये ना, ये इसको बोलते हैं साइक्लिकल स्टॉक, ठीक है। तो इस तरह के ग्राफ वाला नहीं होना चाहिए, इस तरह के ग्राफ वाला होना चाहिए जिसका जो लोअर जो बना, अगला लोअर, वो पिछले लोअर से क्या बना, हाई बना, ठीक है, पिछले लोअर से ऊंचा बना। तो ऐसे स्टॉक्स को ही हम लोग देखते हैं तो लॉन्ग रन में वो ऐसे दिखते हैं, जैसे बर्जर पेंट हो गया, एशियन पेंट हो गया, हिंदुस्तान यूनिलीवर हो गया, है ना, बजाज फाइनेंस हो गया। तो इस तरह के स्टॉक्स क्या हैं, कंसिस्टेंसी में ऊपर जाते हैं। तो ऐसे स्टॉक्स बिगिनर्स के लिए, बिगिनर इन्वेस्टर्स के लिए सही होते हैं। तो आप इस तरह से मूविंग एवरेज यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और उसके साथ में आप ये बॉलिंजर बैंड जो है ये अगर आप यूज़ करने लग जाओगे तो आपको एक आइडिया चल जाएगा कि मार्केट अभी ओवरबॉट है या ओवर सोल्ड है, ठीक है। नीचे है तो सस्ता है, ऊपर है तो महंगा है। अंडरस्टूड। ये हो गई सिंपल सी स्ट्रैटेजी। बाकी और दूसरी स्ट्रैटेजीज देखिए आप खुद ही सीखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं आपको बहुत तरह की स्ट्रैटेजीज बता सकता हूँ लेकिन आप उसमें कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो कोई एक सिंपल सी स्ट्रैटेजी पकड़ो, उसको आ, मतलब एक्सपर्टीज़ करो, उसमें एक्सपीरियंस लो, थोड़ा बहुत छोटा छोटा अमाउंट इन्वेस्ट करके सीखना शुरू करो। जैसा मैंने किया था मैं वही आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। और धीरे धीरे आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। फिर उसके बाद जब भी आप किसी स्टॉक में इन्वेस्ट करोगे ना तो मेरे जैसे बेफिक्र रहोगे। मैं कभी भी मार्केट में फॉल आता है, कुछ भी होता है, तो मैं एक कतरा भी मेरे को डर नहीं लगता। तो वैसे ही आपको भी आने लगेगा, लेकिन थोड़ा टाइम दो। थोड़ा टाइम मतलब एक साल दो साल एटलीस्ट आप मार्केट में दोगे, थोड़ा बहुत फॉल थोड़ा बहुत अपसाइड देखोगे तभी आप सीखोगे, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म Investment Trading के जैसा नहीं होता। ट्रेडिंग में क्या होता है, हंड्रेड परसेंट लोगों में से सिर्फ नाइन परसेंट टेन परसेंट लोग जो होते हैं मार्केट में वो थोड़ा बहुत पैसा बना पाते हैं। नाइन परसेंट तो थोड़ा बहुत पैसा बनाते हैं, वन परसेंट जो होते हैं वो सबसे ज़्यादा पैसा बनाते हैं, ठीक है। तो ये हंड्रेड परसेंट में से नाइन परसेंट लोग थोड़ा बहुत पैसा, कभी प्रॉफिट हुआ कभी लॉस हुआ, लेकिन ऑन एन एवरेज मंथली अच्छा खासा कमा लेते हैं। लेकिन ये जो वन परसेंट लोग होते हैं ना, ये बहुत बड़े आ, मतलब खिलाड़ी होते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा पैसा बनाते हैं। तो इस वन परसेंट में आना मुश्किल है, इस नाइन परसेंट में भी आना मुश्किल है। लेकिन लॉन्ग टर्म Investment में अगर आपने इसमें अच्छा टाइम दिया और बहुत इधर उधर मल्टीपल स्ट्रैटेजीज समझने में टाइम वेस्ट नहीं किया, किसी एक दो स्ट्रैटेजी में अगर आपने अपना टाइम स्पेंड किया, उसी में एक्सपर्टीज़ लेने की कोशिश की, तो आप एक दो साल में एक्सपर्ट हो जाओगे, ठीक है, एक्सपर्ट हो जाओगे, मेरी बात मान लो। क्योंकि इसमें कुछ नहीं करना रहता, इसमें बस अच्छे स्टॉक्स चुनने रहते हैं। फंडामेंटली हम लोगों ने लगभग सारे ही वीडियो में हमने चेक किया हुआ है कि फंडामेंटली हम लोग क्या-क्या देखते हैं, बेसिक, ओके, एक्सपर्ट लेवल तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन बेसिकली हम लोग क्या-क्या देखते हैं वो सारे ही, कोई भी वीडियो आप ओपन कर लोगे, किसी भी स्टॉक का फंडामेंटल एनालिसिस देखोगे तो समझ जाओगे कि बेसिकली हम लोग क्या-क्या चेक करते हैं। और टेक्निकली मैंने आपको क्लियरली बोला ही है कि कोई भी स्टॉक ऐसा होना चाहिए तो वो अच्छा दिखता है, कॉन्फिडेंस आता है इसमें। तो ऐसे ही स्टॉक जब थोड़ा बहुत फॉल करते हैं तो बॉटम में हम लोग बाइंग करते हैं, फिर वापस ये वैसे होने लगता है, है ना, ऊपर की तरफ जाने लगता है। तो इस तरह के लॉन्ग टर्म Investment में हमारा ये जो हंड्रेड परसेंट वाली जनता है, इसमें हम लोग समझ लो फिफ्टी परसेंट भी अगर हम लोग सक्सेसफुल हो पाते हैं तो इस फिफ्टी परसेंट में आप आ सकते हो, ठीक है। बस ये है कि स्टार्टिंग में जो है बहुत लालच में नहीं आना, छोटा छोटा अमाउंट इन्वेस्ट करो। छोटा मतलब इतना भी छोटा नहीं कि आप ब्रोकरेज ही ज़्यादा दे रहे हो, कमा कुछ नहीं रहे हो, है ना। तो जैसा मैं करता था, मैं करता था ये कि एटलीस्ट पाँच हज़ार दस हज़ार के इन्वेस्टमेंट करता था और वैसे ही मैंने सीखा है मार्केट, तो आप भी वैसे ही कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में बहुत सारी ऐसी बातें हो गई जो आप में से बहुत सारे लोगों को बोरिंग लग रही होंगी, मुझे पता है, आ, लेकिन कोई बात नहीं। तो अगले वीडियो में जो हम लोग बात करेंगे वो आपको इंटरेस्टिंग लगेगी। मैं उसमें अपने सारे जो रिसेंट इन्वेस्टमेंट्स हैं वो आपको बताऊंगा और जो आगे करने वाला हूँ इन्वेस्टमेंट वो भी बताऊंगा, तो वेट करना, ओके। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।